हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। एक बार फिर आप सभी का आपकी अपनी Khushboo indori चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। दीपावली का जो त्यौहार है उसकी खुमारी अभी उतरी नहीं होगी, उसका जो हर्षोल्लास है वो सभी के जीवन में चल ही रहा होगा अभी। और इसी कड़ी में मेरा ये दीपावली वाले दिन का ब्लॉग आया है, जिसमें मैं बना रही हूँ बेसन के लड्डू अपने गणपति बप्पा के लिए। लड्डू जो है बापा को बहुत पसंद है। तो सुबह मैं थोड़ा सा फ्री थी और मैंने सोचा कि मैं थोड़े से लड्डू बना लेती हूँ। तो मैंने पाव भर करीब बेसन जो है उसको अच्छे से भून लिया था घी में डाल के, और ये मैं बूरा शक्कर डालकर, इलायची और थोड़े से ड्राई फ्रूट डालकर लड्डू बना लेती हूँ। उसके बाद अपना आगे का काम भी करना है। आज दीपावली है तो बहुत सारे काम हैं, खाना पीना, पूजा पाठ, सभी चीज़ों की व्यवस्था लगानी है। तो इस समय शाम के चार बज रहे हैं। मैं चार बजे से ही रंगोली बनाने के लिए बैठ गई हूँ। मैं बहुत स्लो बनाती हूँ और बहुत सिंपल सी बना लेती हूँ। यहाँ पर लोग बहुत अच्छी बनाते हैं और बहुत जल्दी बना लेते हैं, तो धीरे धीरे करके मुझे भी आता जा रहा है। मैंने अपनी एक एक सीढ़ी पर इस तरीके से फ्लावर बनाए हुए हैं सभी कलर के। अब इन पे एक एक दीपक सजाऊंगी। और ये एक मैंने बॉर्डर वाली रंगोली रंगोली बनाई हुई है। यहीं से सीखे हैं, यहीं देखा है। हमारे यहाँ नहीं बनाई जाती है, हमारे यहाँ तो चौक पूरा जाता है। लेकिन इस तरीके से जब हमने यहाँ आके देखा तो मैं भी बनाना सीख गई। और ये दो फ्लावर मैंने अपने रूम की जो छत है उसके आगे बना लिए थे और ये एक छत पे एक मैंने दीपक बना लिया। और अब शाम का समय है, करीब सात बज रहे हैं और मैंने सारी पूजा की व्यवस्था लगानी स्टार्ट कर दी है। माता लक्ष्मी आज हमारे घर पधारेंगी। माता लक्ष्मी ईश्वर करे सभी के घर में पधारे। तो मैंने चौकी लगा ली है, सारी पूजा की व्यवस्था मैं करती जा रही हूँ। मेरे हस्बैंड भी बताते जा रहे हैं, वो मस्त बेड पर बैठकर लैपटॉप चला रहे हैं और मुझे बताते जा रहे हैं ये कर लो ना वो कर लो। हम लेडीज़ के लिए ऐसा ही रहता है, बहुत काम करने पड़ते हैं। ये आप देख रहे होंगे मैंने एक झोले में सारा सामान रखा हुआ था, जो भी चीज़ें याद आती जाती थी मैं उसी में रखती जाती थी। ये पूरा नाश्ता मैंने जो कि बनाया है और एक प्लेट मैंने कटोरी खाली रख दी है कि जो भी चीज़ें रहेंगी इसी में चढ़ा देंगे। बाकी का सारा सामान भी हो रहा है। अब मेरे हस्बैंड भी हेल्प कराने लगे हैं, थोड़ी सी शर्म आ गई होगी। ये खील बताशे और पतला पोहा भी लगता है। ये हमारी माता महालक्ष्मी है दोस्तों, इतनी सुंदर प्रतिमा है। पहले हम लोगों ने केवल पोस्टर ही लिया था, पर मेरे हस्बैंड को मार्केट में ये माता महालक्ष्मी ने इतना आकर्षित किया, वो बोले मैं बहुत देर तक उन्हें देखता ही रहा और फिर मैं उन्हें लेके आ गया कि हमारे घर चलिए आप। वैसे हम लोग कैलेंडर लगा के और एक हमारे पास फ़ोटो है उसको लगा के ही पूजा करते हैं। लास्ट टाइम तो हम लोग अपने घर भी गए थे, इस बार नहीं जा पाए। ये खाने का भोग है, थोड़े से चावल हैं, पापड़ हैं, पूड़ियाँ हैं और पनीर मटर की सब्जी है।
चार चीज़ें हो रही थी तो मैंने थोड़ी सी चीनी भी रख दी है। हालाँकि मिठाई वगैरह सब कुछ है, सारी तैयारी पूजा की हो गई है और ये मैं भी तैयार हो गई हूँ, आप देख रहे होंगे। मेरे हस्बैंड मेरे लिए एक सरारा सूट लेके आए हैं, जिसमें मैंने ये एक मिरर वर्क की चुन्नी कैरी करी हुई है। बहुत कंफर्टेबल है और बहुत अच्छा लुक लग रहा है। मुझे खुद भी पहनने में बहुत अच्छा लग रहा था। एक एक पॉजिटिविटी आती है, एक अलग सी फीलिंग आती है, कुछ अच्छा पहनते हैं। और लक्ष्य भी तैयार है, लक्ष्य ने कुर्ता पजामा पहना है।
हेलो दोस्तों, इस समय शाम के साढ़े आठ बज रहे हैं और फाइनली वो टाइम आ गया है जिस दिन का हम सभी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे, इतनी मेहनत कर रहे थे, इतनी सफ़ाई कर रहे थे, इतनी साफ़ सफ़ाई चल रही थी सभी के घरों में, शॉपिंग चल रही थी। तो आज लक्ष्मी पूजन का दिन आ ही चुका है, शुभ दीपावली आज आ ही चुकी है। पूरी तैयारी हमारे घर में हो चुकी है, हम तीनों तैयार हैं पूजा करने के लिए। तो बस पूजा करते हैं और एक बार फिर हमारे परिवार के सपरिवार, आप सभी को सपरिवार शुभ दीपावली। दीपावली कभी हैप्पी नहीं होती और दीपावली कभी मुबारक नहीं होती, ऐसा हमने सुना है। तो आज जो है दीपावली को हम शुभ बनाते हैं, तो आप सभी को शुभ दीपावली। और ये मैंने एक येलो कलर का कुर्ता डाला हुआ है, सरारा, और उसके ऊपर रेड कलर की ये चुन्नी ली हुई है जिसमें कांच का वर्क है। और बस वैसे ही तैयार तो करते हैं पूजा। ये देख रहे होंगे फैमिली मेरी बैठ चुकी है पूजा के लिए, मैं भी जा रही हूँ पूजा करने के लिए। माता भी विराज गई हैं, माता को वस्त्र, आभूषण और हल्दी, कंकु सारी चीजें, और करते हैं पूजन, दीपोत्सव मनाते हैं।
साथियों, हम परिवार सहित माता की आराधना करने के लिए बैठ गए हैं। हमारे यहाँ क्या होता है कि यूपी में लक्ष्मी और गणेश की प्रतिमा मिट्टी की मिलती है दोनों लोग की। यहाँ पर सिंगल माता महालक्ष्मी की ही प्रतिमा मिलती है। यहाँ बोलते हैं कि ये लक्ष्मी पूजन है। तो मैंने मेरे छोटे से गणपति जी भी रख लिए अपने पास में कि लक्ष्मी पूजन होगा और गणपति पूजन पहले होगा। जब से मैंने देखा है, होश संभाला है, हमेशा गणेश लक्ष्मी को ही साथ में बैठे देखा है। बचपन से दिवाली की पूजा में हमारे यहाँ गणेश लक्ष्मी का पेयर ही आता था, लेकिन यहाँ पर सिंगल लक्ष्मी जी मिलती हैं। तो जहाँ जैसे रहते हैं वहाँ वैसा करते हैं। तो मैंने माता लक्ष्मी तो बुला ही ली हैं, अपने घर में विराज ही ली हैं। गणपति जी भी हमारे पास पीतल के छोटे से हैं, तो मैं वो भी बिठा लेती हूँ। मैं मेरे हस्बैंड को बताती जा रही हूँ क्या करना है, कैसे करना है, कैसे हमें अपनी माता महालक्ष्मी की आराधना करनी है, उनकी उपासना करनी है, जिससे वो हम सभी पर प्रसन्न हो जाएं। सारा कुछ हम अपना एफर्ट लगाते हैं। हम भक्तजन जो है हर एक चीज़ करते हैं कि कहीं कुछ गड़बड़ ना हो जाए और हर चीज़ हम चढ़ा दें, अपने भाव अपने भगवान के सामने खोल कर रख दें कि कैसे मन के भाव हैं। लक्ष्य और मैं और मेरे हस्बैंड आराम से माता की आराधना कर रहे हैं। बहुत अच्छा लग रहा है। आज के दिन के लिए हम लोग कितनी तैयारी करते हैं, कितनी खरीदारी करते हैं, हर चीज़ लाते हैं, अपना घर सजाते हैं कि हमारी माता जो है हमारे घर विराजें और सब चीज़ें शुभ शुभ कर दें, चारों ओर प्रकाश फैल जाए दिवाली का। साथ ही दोस्तों, मैं आप सभी से क्षमा चाहती हूँ, सॉरी बोलती हूँ कि ब्लॉग थोड़ा सा लेट हो गया है, थोड़ा सा टाइम का एडजस्टमेंट नहीं हो पाया था, तो प्लीज़ आप ब्लॉग को देख लीजिएगा, एंजॉय कर लीजिएगा। और आई होप आप सभी की अभी ऐसी ही पूजा होती है जैसी मैं कर रही हूँ। थोड़ी बहुत कुछ छोटी मोटी गलतियाँ हो गई हों तो भगवान हमें क्षमा करें। सर्वप्रथम हम लोग गणपति जी की आरती करेंगे, उसके बाद हम महा लक्ष्मी की आरती करेंगे। हमारे यहाँ ऐसा माना जाता है कि जहाँ भगवान विराजे हैं वहाँ पर एक फुलझड़ी ज़रूर चलाई जाती है, रोशनी ज़रूर की जाती है। तो लक्ष्य लगे हैं अपने काम पर और मैं अपने छोटे से घर को दीपकों से रोशन कर रही हूँ, दीपकों के प्रकाश से जगमग कर रही हूँ। ये आप देख रहे होंगे जहाँ जहाँ भी मैंने रंगोली मांडी है वहाँ वहाँ मैं दीपकों का प्रकाश कर रही हूँ। बहुत सुंदर, अद्भुत, अकल्पनीय दृश्य है। सभी के घरों में ऐसे दीपक प्रकाशित हो रहे होंगे। ईश्वर करे ये प्रकाश उनके जीवन को भी आलोकित कर दें। हमारे व्यूवर्स के जीवन में हमेशा उजाला ही उजाला रहे और हमारा और उनका साथ इसी तरीके से बना रहे। ये मैंने मेरी छत पे भी प्यारे प्यारे दीपक सजाए हैं, रोशनी की है, जितना भी है जैसा भी है बहुत अच्छा है, बहुत शानदार है। ईश्वर ने हमें इतनी खूबसूरत दुनिया दिखाई है जो कि बहुत ही अच्छी है। अब पटाखे फोड़े जा रहे हैं और मैं भी अपने ब्लॉग को यही एंड करती हूँ। इसके आगे का ब्लॉग भी है, मैं वो भी आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत उत्साह मन से, बहुत अच्छे से। आप सभी भी मेरे ब्लॉग को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। जो नए जुड़े हैं वो सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों। और एक बार फिर आप सभी को दीपोत्सव की बहुत बहुत शुभकामनाएं। श्री राम के राज्याभिषेक की बहुत बहुत शुभकामनाएं। Bye bye, take care.